हाय गाइस, आप लोग कैसे हैं? Welcome back to my channel. Comment video लेके फिर से हाजिर हो चुके हैं और तीन चार दिन से Comment video रह जा रही है और तीन चार दिन के जो भी कमेंट्स हैं वो मैं एक साथ आज वीडियो में पढ़ ले रही हूँ। ज़्यादा नहीं है क्योंकि मैंने दूसरे वाले चैनल पे कम्युनिटी डाली थी Comment video के लिए, आप लोगों वहाँ तक पहुँच नहीं पाए क्योंकि आप लोग ने बहुत से लोगों ने उसको सब्सक्राइब नहीं किया। अगर सब्सक्राइब कर लेंगे तो वहाँ की कम्युनिटी भी आपको दिखने लगेगी। तो मैंने उसमें जो डाली थी उसमें थोड़े बहुत आए थे और थोड़े बहुत मुझे बोलने के लिए कहा गया था अपना Comment पढ़ने के लिए मुझे वीडियो के नीचे, तो वो मैं पढ़ ले रही हूँ। नेक्स्ट Comment video आज रात में ग्यारह बारह बजे डाल दूंगी Comment कम्युनिटी, उसमें सब लोग कल तक सारे Comment डाल दीजिएगा, तो कल शाम को या परसों सुबह तक ले आऊंगी। चलिए पहला Comment पढ़ते हैं। ओम साई आईडी से आई थी, उन्होंने लिखा था कि ये कुछ लोग जो जाके इसके वीडियो में Comment कर रहे हैं माँ से अलग हो जाओ, वाह शायद ये लोग भी ऐसी ही होंगी, जिनकी माँ नहीं है उनको पूछो। दूसरी बात, माँ इतनी बीमारियों से उठी है, जिंदगी भर घर का उसके बेवड़े बाप की परेशानी झेली है, आज ये गधी बोल रही माँ से नहीं जमती शुरू से। अब आप सब ये सोचो कि इसकी माँ की मेंटल हालत कैसी होगी जिसका पति अच्छा ना हो, बच्चे अच्छे ना हो और लोग इस, आके इसकी माँ को ही गलत बोल रहे हैं। बस कर, ऊपर वाले को मुंह दिखाना है या नहीं। ये बात हमारे एग्जैक्टली मेरे दिमाग में भी आई थी। ओम साई जी जो भी आपकी आईडी है, मतलब इस नाम से जो भी आईडी है, आपने बहुत एकदम, मेरा भी यही मानना था जब मैंने पढ़ा था कि कैसे असंवेदनशील लोग हैं। अगर माँ से माँ डांट भी देती है, माँ बड़बड़ा भी लेती है, माँ सुना भी देती है, तो माँ से नहीं जमती सोशल मीडिया पे कहने वाले कौन? बच्चा तुम्हारा वो पाल रही, तुम्हारे बाप का मारपीट वो झेल रही, हर चीज तुम्हारे माँ ने सहा है, बच्चे खड़े किए हैं, कैसा भी तुमको बीटेक कराया है, माँ की वजह से ही हो, बाप ने कभी कुछ नहीं देखा, शराबी कबाबी कभी कुछ नहीं देखता है अपने शराब के आगे। तो उसी माँ को आज इतना ज्यादा बदनाम कर रही है, इतना ज्यादा ट्रोल कर रही है, इतना ज्यादा मेंटली हैरस किया जा रहा कर रही हो। और Comment वाले जो लिखने वाले आते हैं ना, वो तुम्हारे सबसे बड़े दुश्मन है कि माँ से अलग हो जाओ, ये अलग, अलग हो जाओ। जब जरूरत थी बच्चे पाल लेते, जब वापस आई थी तो माँ ही कर ले कर ले, और जब बच्चे बच्चा पल गया, बड़ा हो गया, हक, तुम बैठ के वीडियो बना रही हो, सब कर रही हो, तो माँ से अलग हो जाओ। तो ऐसे लोगों से दूरी बनाना ही अच्छा है। हम लोग के Comment video में या Reaction वीडियो में कभी भी हम यह सीख नहीं देंगे कि माँ को लात मार दो, बाप को लात मार के निकाल दो, ऐसा कर दो, वैसा कर दो। Reaction जरूर देंगे, लेकिन इसमें कहीं ना कहीं एक सीख भी होगी कि माँ बाप से नफरत नहीं करनी चाहिए। अगर माँ बाप गलत आचरण भी कर रहे हैं तो उसको ऊपर वाले भगवान के उसमें दे देना चाहिए, क्योंकि माँ बाप भी भगवान ही है, धरती पे और कोई नहीं है माँ बाप के अलावा भगवान। हमने भगवान नहीं देखा, लेकिन माँ बाप ने समझाया है भगवान के आगे हाथ जोड़ो।
<coughs> इतना तो समझाते हैं, I hope कभी समझ में आ जाए। इसके बाद सेकंड Comment लेते हैं। सोनम संधू जी का Comment है, बहुत ही आप लोग के लिए आंखें खोलने वाला Comment है। मैंने इसका दो ईयर का एक video देखा था, सोनम बोल रही है बनर्जी दी, जिसमें ये बोल रही है कि जब मेरी सासू माँ बर्तन धोकर रख देती थी तो मैं उन बर्तनों पर गमले से लाकर मिट्टी डाल देती थी और फिर दोबारा उन बर्तनों को धोती थी और सनी पास खड़े हंसते रहते थे। बोल रही थी कि मैंने बर्तन धोने थे, सासू माँ ने क्यों धोए? बताओ, इनको बर्तन धोने थे, सासू माँ ने क्यों धोए? इतनी अच्छी थी ये। झूठ की दुनिया कितना परेशान करती थी अपने ससुराल वालों को। गमले से मिट्टी लाकर डालने का क्या मतलब था? इस video का लिंक अगर मुझे मिल जाता है तो मैं शेयर कर दूंगी। कहते हैं ना, सच जो है वो सामने आता है, उसी का बका हुआ मैं शेयर कर दूंगी। अब आप सोच लीजिए क्या इंसान है ये, किस हालत में इसने अपने ससुराल वालों को रखा होगा, किस हालत में वो लोग इसको झेले होंगे। अब आप सब समझ लीजिए, बर्तन धो के रखे उस पर भी ये मिट्टी छोड़ दे कि फिर से वो बर्तन धोए। ऐसी बहू को कोई कैसे रखेगा? अरे वो तो फिर भी उन लोग हाथ पैर जोड़ के बाहर निकाल, वो घर भेज दिए थे। कोई अभी उज्जट मिल जाता तो क्या से क्या कर देता। अपरिचित जी का है Comment, देवर पे तो केस किया ही है और इसने फेसबुक पर भी पोस्ट डाली थी कि बाप भाई इसे मोलेस्टेशन करते हैं, गधी के गट्स की दाद देनी होगी, जैसे ही किसी आदमी को देखती इसकी लार टपकने लग गई। <laughs> ये बात हम लोगों ने गौर किया, मुंह से क्या बोले नहीं बोलना, क्या करना उसका पर्सनल है। वो लार टपका है, पेशाब टपका है, मुंह से बस हगना मुतना बाकी है। वैसे तो बकबक करके कर ही रही है, बाकी असल में भी किसी दिन दिख जाएगा, क्योंकि ऐसे लोग बहुत ही हालत बुरे में रहते हैं। अनबिया जी कह रहे हैं फिर भी दूध की तरह सफेद है, लगता है दूध फट गया है। चलिए नेक्स्ट Comment पढ़ते हैं। पैशन और जी का Comment है जो कि मैं बोल नहीं पा रही हूं, उसको मैं या तो पिन कर देती हूँ या तो कहिएगा तो मैं स्क्रीनशॉट उस पर लगा दूंगी, कम्युनिटी में लगा दूंगी, क्योंकि बहुत ही भयंकर Comment है और इन्होंने, चलिए बोल ले, बो, बोल देते हैं, थोड़ा सा उसमें रह के बोलेंगे, लिमिट में पढ़ लेते हैं। पैशन आरा जी ने लिखा है, इस बात की हम पुष्टि नहीं करते, मेरा चैनल नहीं करता Banerjee Mantra इस बात की पुष्टि भी नहीं करता और ना ही मेरा मैं Banerjee Mantra का ये वक्तत्व है। ये एक Comment जो है वो मेरे सब्सक्राइबर का है, जो कि सब कोई भी सब्सक्राइबर Comment करने के लिए, कैसा भी Comment करने के लिए बात है, फ्रीडम स्पीच सबको है। तो उन्होंने लिखा है कि ऐसी औरतें मार्केट में कौड़ियों के भाव मिलती है, पतली, लंबी, सुंदर, यह औरत इतनी अच्छी है कि अपने मरे पति का नाम भी नोचने में लगी है। इसने पति का नाम रोशन किया, थूकने का मन करता है। एक तरफ पहले पति का नाम लेती है और दूसरी तरफ दूसरे के साथ रहने के लिए तैयार है। ये क्या चीज है? लानत ऐसी लुगाई पे, ऐसी बीवी से तो विडोअर रहना ही ज्यादा अच्छा है। इन्होंने हिंदी में लिखा है, जैसे ये विधवा बोलती है ना, पति जो हो जाता है अगर जिसकी बीवी मर जाती है, रनवा, वो बोला है इन्होंने। तो अब आप समझ सकते हैं। दूसरा Comment पैशना जी ने किया है, पहले का नाम भी लेती है, दूसरे के साथ फिजिकल होने को भी तैयार है। काम कम से कम पहले को तो छोड़ दे, अब जिंदा नहीं है उसका नाम मत ले, जहां करना हो कुछ कर। कभी लगता है पहले पति मर गया और सुकून से होगा। बिल्कुल बिल्कुल, कहीं ना कहीं हमको भी लगता है, सबको लगता है कि वो उसको कहीं ना कहीं मुक्ति मिल गई है। उसकी तो जो कथा रही होती है, अब आप सोच लीजिए जब माँ और बाप नहीं छूट रहे हैं ट्रोल होते में, माँ से बनती नहीं, माँ नाश कर देती, माँ के हरकतों की वजह से ऐसा होता है, माँ के ये, माँ को वो, दिन भर ये माँ को कोसती रहती है, तो पति का तो ये क्या ही हाल कर रही होती है। वो तो बेचारा इससे हमें लगता है सीधा ही था, वो तो बिल्कुल फंसा हुआ पिंजरे में जैसे फंसा हुआ पक्षी था। एकम ने कहा है नाम रोशन तो ये पति का हर बरसी पर करती है। आपको याद होगा दीदी, इसने इस बार भी बरसी पर नूडल बनाकर खाए थे लोगों को जलाने के लिए। बरसी पे खाए, पिछली बरसी पे खाए, जब खत्म हुए थे तो जब वो आता था उसके बाद भी लाइनर लिपस्टिक खरीद रही थी, नूडल भी मंगा के खाई रही थी, चाउमीन मंगा के खाई रही थी। अजीब है, देखिए ये है अजीब, इंसानों में इसकी गिनती नहीं होती है। चलिए एक और Comment पढ़ते हैं। बस वही है जो ओपन करने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है, हम ओपन करके रखते हैं लेकिन इतनी देर जब हो जाती है ना तो वो फिर से वो ओपन करना पड़ता है। आप लोग कैसे हैं जरूर Comment में बताइएगा। दोनों चैनल सब्सक्राइब कर दिए हैं कि नहीं जरूर बताइएगा। जिन्होंने दोनों चैनल सब्सक्राइब अभी तक नहीं है तो प्लीज देखिए हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं, दोनों चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। वाला चैनल सब्सक्राइब करके वहां जाके खूब सारे Comment कराइए। एक एक आदमी पाँच पाँच छह छह भी Comment कराएगा तो कोई बात नहीं है, हमको अच्छा लगेगा। तो जाके खूब सारे Comment करिए। आइए। पूनम सारस्वत जी का Comment है, इसकी वीडियो में थंबनेल था, दोनों घर बिक गए हैं।
हम हिसार छोड़ के जा रहे हैं तो बस मुझे ये बताओ कब जा रहे हो। और हाँ टाइम बोलती है मैं वेट हर टाइम बोलती है वेट लॉस करूँगी और कैसे करेगी, हॉट डॉग खा के या बाहर का खा के। और सबसे बड़ी बात थंबनेल ठीक लगाया कर, वरना जो ये थोड़े बहुत व्यूज आ रहे हैं ना वो भी बंद हो जाएँगे। देखिए, दुनिया से दूर जा रहा हूँ, माँ तेरे पास आ रहा हूँ, गाना आप लोग ने सुना होगा ना, मैं बहुत सुनती हूँ, इसलिए सुनती हूँ क्योंकि मुझे कहीं ना कहीं दिल से इच्छा है कि माता रानी का मुझे बुलावा है। काफी साल से, मेरे ख्याल से पाँच छह साल हो गए हैं मैं नहीं गई हूँ, उससे पहले लगातार रेगुलर गई हूँ, हर साल गई हूँ माता रानी के यहाँ, पाँच छह साल से नहीं जा पाई हूँ। तो मुझे कहीं ना कहीं अब बहुत दिली इच्छा है, बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है कि बस मुझे बुलावा आ जाए तो मैं सारा दिन शॉर्ट्स में ये सब माता रानी के गाने सुनती रहती हूँ। तो यही गाना इस समय ध्यान में था, मैं आपको बता दूँ। इसने जो टाइटल डाला था मुझे यही गाना याद आया था कि मैं दुनिया सब छोड़ के छाड़ के जा रही हूँ, सब चीज छोड़ छाड़ के जा रही हूँ, तो वो दुनिया छोड़ के जा रही है, माता रानी के पास जा रही है। लेकिन नहीं, ये कहाँ जाके दर्शन करेगी, ये जा क्या करेगी भगवान ही जानता है। इतनी अच्छी नहीं है, इतनी सात्विक नहीं है, इतनी भक्ति नहीं है। लेकिन उस वीडियो, उस टाइटल को देख के आप लोग को भी दिमाग में ये गाना अगर किसी ने सुना होगा तो जरूर आया होगा। सेम ऐसे ही इसने लिखा था, सब कुछ छोड़ छाड़ के जा रही हूँ, माँ तेरे पास आ रहा हूँ, वो गाना ही है पूरा। मधु ओबराय बोल रही गधी को प्लॉट ले तो कोई पच्चीस पचहत्तर लाख का। हम हाँ, मजाक की बात है, लेकिन अगर हमारा मानना है कि ये जो छोटे छोटे देसलाई के तीन डब्बे ले रखे हैं, इसमें एक बड़ा प्लॉट लेके मकान बनवा ली होती, पूरा परिवार साथ में रहता तो ज्यादा सही रहता, ये छोटे छोटे देसलाई के डब्बे के बजाय। लेकिन अब जिसकी मर्जी, किसी को क्वांटिटी चाहिए क्वालिटी नहीं चाहिए होती, किसी को क्वालिटी चाहिए होती क्वांटिटी नहीं चाहिए होती, तो वही बात है। लेकिन अगर ये एक में रहती तो ये सबको बाहर निकाल चुकी होती, मेरा घर है जाओ। और किराएदार के साथ ये रह नहीं सकती, इसलिए झूठ बोलती। किराएदार रख लेने वाले थे, किराएदार के लिए वो ये और इसकी माँ जिस हिसाब से है नहीं रख सकते, नहीं रह सकता। अच्छा, सारा दिन ये लोन लोन का जो भक्ति रहती है, तो पूनम जी सारस्वत जी ने Comment किया है, हमने तुम्हारे लोन का ठेका नहीं लिया जो हर टाइम लोन का रोना सुनाती हो, और पचहत्तर लाख का प्लॉट चाहिए ना तो वाईटी छोड़, अच्छी जॉब कर, पैसा बचा और ले, उसको बोलते हैं मेहनत से खरीदना। ये जो हर टाइम बोलती है ना, ये दो घर मैंने मेहनत से लिया, तो दीदी उल्टी टट्टी वोमिटिंग कीड़े दिखाने को मेहनत नहीं बोलते। क्या मेहनत की, अब फिर हम आते हैं इसके ऊपर, क्या मेहनत की, वो उल्टी दिखाई, टट्टी दिखाई, बच्चे का हगना दिखाया, अपना हगना दिखाया, भाई को कुत्ते कुत्ते गाली दी, बाप को पूरे यूट्यूब में फेमस कर दिया, बाप क्या है, भाई को भी फेमस कर दिया, भाई को चप्पल तक चुरा ली, ससुराल वालों की तो जो गद की, अब माँ की तो कर ही रही है। आप सोच लीजिए सास के साथ रह रही होती तो कैसे कर रही होती, इमेजिन कर लीजिए ये सब ससुराल में रह रही है। हम तो दांत देना पड़ेगा, कोई इसकी शादी की बात भी कर लेता है तो दूसरी शादी कर लीजिए, दूसरी कौन करेगा इससे शादी।
इस कलयुग में, इस कलयुग में एक था बेचारा चला गया। अब हमें नहीं लगता कि कोई माई का लाल पैदा हुआ है जो इसको झेल सके, इससे कोई नहीं शादी करेगा। ये चीज तो मान के चलिए। और हो जाती है तो बहुत बड़े कांड होंगे, हो जाएगा तो ये रोज यूट्यूब पे तमाशे होंगे, रोज होगी। ये लाइव आ आके पूरा घर तोड़ेगी, पूरा रसोई तोड़ेगी, उस आदमी की खोपड़ी तोड़ेगी, उसके माँ बाप की खोपड़ी तोड़ेगी, कांड होंगे, केस होंगे, सब कुछ हो जाएगा। क्योंकि ये मैरिज मटेरियल तो नहीं है, ये सब आप लोग भी जानते हैं, क्योंकि गृहस्थी आती नहीं ना, मैरिज के लिए गृहस्थी आनी जरूरी है। बस खाली आदमी आ, से रिश्ता बनाना नहीं होता है शादी। शादी खाली आदमी से शादी नहीं होती है, उसके परिवार से भी होती है। उसका परिवार भी अपनाना पड़ता है, उसका घर अपनाना पड़ता है। चाहे आप करोड़ों कमाते हो, लाखों कमाते हो, लेकिन घर संभालना एक औरत को ही पड़ता है। चाहे आपने लाखों कितनी भी डिग्री कर रखी हो, लेकिन अपना घर अपने हाथ से ही संभलता है। हम लोग भी हैं, हम लोग को घर का सारा हम करते हैं, हम नहीं रखते किसी को, रखते हैं तो हम हमको सहता नहीं है, हमको जैसा लगता है वैसे का वैसे ही है, वैसे ही कर, हाथ ऐसे करके चली गई। उसके रहते भी हम फिर से करते हैं तो फिर लगता है कि नहीं, हम अपने हाथ से, इतनी ठंड है लेकिन हम अपने हाथ से करेंगे, हमें थोड़ा सा वो लगता है। तो इसको रखने के लिए बहुत बड़ा जिगर होगा किसी का, या तो फिर उसमें भी कुछ गड़बड़ होगी या कुछ ऐसा होगा तभी वो उसको रखेगा। और भगवान जानता है, हम लोग जानते हैं ना, हम तीन साल से देख रहे हैं, दो साल से रेगुलर देख रहे हैं, इसको झेलना आसान नहीं है। हमें नहीं लगता किसी इंसान के बस की बात है। आज की video यहीं खत्म करते हैं। Comment में बताइएगा कि आपको सारे कमेंट्स अच्छे लगे कि नहीं लगे, किसका Comment अच्छा लगा। पैशनारा का Comment बहुत अच्छा था, हमने उसको थोड़ा सा वैसा करके पढ़ा जिससे कि हमारे आ, मतलब हमारी वो भी गरिमा भी ना वो हो। अब देखिए Comment करने वालों को हम ये नहीं कह सकते, उनका देखिए जो उनके दिमाग में है, गुस्सा सबके दिमाग में है, उन्होंने लिखा, मैंने उनको पढ़ के पूरी पूरी भाव के साथ समझा दिया, बता भी दिया, उन्होंने ये लिखा है। नेक्स्ट video में फिर से मिलते हैं। video like कर दीजिएगा, दोनों चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तब तक के लिए लव you all.